तो कैसे हो गाइस? तो आज हम लोग अनबॉक्स कर रहे हैं ये मोआनो की एक माइक आती है, बूम पूरी माइक की किट है, ठीक है। ये माइक हम लोग अनबॉक्स कर रहे हैं, ये बेसिकली यूएसबी माइक है। अगर आपको एक ऐसा माइक चाहिए YouTube, basically YouTube content creation के लिए, gaming के लिए, लाइव स्ट्रीम के लिए, तो ये one of the best mic है जो इस बजट में आती है, जिस प्राइस रेंज में आती है ना, इससे अच्छा माइक आपको नहीं मिलने वाला है। तो मैंने इस माइक को परचेज़ किया है थ्री थाउजेंड के अराउंड, मतलब टू थाउजेंड बेसिकली अभी थ्री थाउजेंड के अराउंड हो गया। मैंने इसे लिया था टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड में। ऑफ़र में आपको ये आराम से थ्री थाउजेंड के अराउंड मिल जाएगा। और अगर बिग बिलियन डे में अगर आपको मिला फ्लिपकार्ट के, तो ये आपको ईजिली तेईस सौ के अंदर मिल जाएगा। बॉक्स के अंदर आता है ये यूज़र मैनुअल, भले ही कोई पढ़ता ही नहीं है यूज़र मैनुअल को, ये एक यूज़र मैनुअल आता है सेटअप करने के लिए। एंड इसके साथ बेसिकली हमारा आता है एक यूएसबी कॉर्ड, और पूरा देखो पूरा सेट है हमारा। और ये हमारा पॉप फिल्टर है, जो पॉप फिल्टर तो आपको पता ही होगा कि पॉप फिल्टर किस काम आता है। ये मेटल का देख रहे हो, पूरा मेटल की है ये। आपको ये, ये जो मेटल वाली है ना, ये जो बहुत ही प्रोफेशनल लेवल के जो माइक होते हैं, बहुत ही महंगे महंगे माइक, उसमें भी ये चीज़ नहीं मिलती है। उसमें आपको पॉप फिल्टर मिलता है, लेकिन इसमें आपको मेटल का पॉप फिल्टर मिला, वो भी मेटल वाला। तो मैंने ये यूएसबी वाला माइक लिया, अगर आपको दिख रहा होगा तो ये यूएसबी वाला माइक है, ठीक है। तो मैंने यूएसबी वाला आखिर क्यों लिया, क्योंकि जो 3.5 पॉइंट फाइव एम एम वाली जो माइक आती है ना, सेम ही आएगी, सेम ही आ, आपकी स्पेक्स के साथ, सेम ही मॉडल के साथ। दिक्कत ये है बेसिकली 3.5 एम एम वाले पे कि इसको जो वॉइस क्लैरिटी होगी वो यूएसबी से थोड़ी सी कम होती है। सो अल्टीमेटली ये आपके ऊपर डिसाइड करता है कि अगर आपको एक ऐसा माइक चाहिए जो आपके फ़ोन के साथ कनेक्ट हो जाए तो डेफिनेटली आप 3.5 एम एम के साथ जाइए। अदरवाइज़ अगर आपको सिर्फ पीसी में यूज़ करना है और अगर लैपटॉप में यूज़ करना है सिर्फ, तो मैं बोलूँगा कि आप यूएसबी वाले के साथ जाइए, क्योंकि उसकी क्लैरिटी उससे थोड़ी सी ज़्यादा बेटर है। तो सबसे पहले हमारा यहाँ पे आता है बूम स्टैंड। ये देखो, ये है हमारा बूम स्टैंड जो कि माउंट हो जाएगा हमारा बेसिकली अपने टेबल के साथ। एंड इसके बाद हमारा यूएसबी कॉर्ड जो केबल आता है नॉर्मली, एंड इसके साथ हमारा ये पॉप फिल्टर आ गया है, पॉप फिल्टर। एंड उसके बाद हमारा ये माइक का स्टैंड है। ये देखो, ये है हमारा माइक का स्टैंड जहाँ पे हमारा माइक फिट होगा। ये हमारा माइक का स्टैंड है। एंड बेसिकली क्या कि ये टेबल पे क्लैम्प करने के लिए जो क्लैम्पर होता है ना, इसे घुमाते रहो, अपने आप क्लैम्प हो जाएगा। ये टाइट करने का, ठीक है। आपका टेबल के थिकनेस जितनी है उसके हिसाब से इसे एडजस्ट करो एंड इसे क्लैम्प कर लो। और ये हमारा मेन microphone, ये देखो, ये है हमारा मेन microphone मोआनो का। इसके साथ आपको एक Gain Knob मिलता है। ये Gain Knob बेसिकली अगर तब काम आता है जैसे आपको माइक से दूर बैठे हुए हैं तो आप इसे गेन को बढ़ाएंगे, तो अगर आप माइक के पास है तो गेन को कम कर दीजिए। लेकिन इसकी एक नुकसान ये है कि आप जितना इसे गेन को बढ़ाते रहेंगे ना, तो ये आसपास की जो background noise है ना वो ज़्यादा खींचेगा। और इस, इस माइक की एक और स्पेशलिटी ये है कि अगर आप इसके बक्से के पीछे देखें ना अगर, तो आपको यहाँ पे दिखेगा पोलर पैटर्न कार्ड्रॉइड है। कार्ड्रॉइड मतलब ये होता है कि ये जो माइक है ये सिर्फ आगे से ही रिकॉर्ड करेगा, पीछे से ये रिकॉर्ड नहीं करेगा। तो इसका एक बहुत ही बड़ा ये फ़ायदा है कि आपके पीछे में अगर फ़ैन चल रहा है या फिर कोई नॉइजी बैकग्राउंड है तो वो पीछे की वॉइस को कैप्चर नहीं करेगा, वो सिर्फ आगे जो आप बोल रहे हैं उसी चीज़ को रिकॉर्ड करेगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है बेसिकली स्ट्रीमिंग या फिर podcasting के लिए। तो ये है हमारी माइक, प्लास्टिक बिल्ड की है, लेकिन प्लास्टिक जो क्वालिटी है वो ठीक ठाक है, मतलब आ, उतनी चीप नहीं है, ठीक ठाक है। और ये हमारा जो मेटल का मैश है बीच में, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, ये बहुत ही सॉलिड है। तो चलो गाइस, चलो चलते हैं हम लोग जल्दी से इसे सेटअप करते हैं अपने टेबल पे, फिर वीडियो को कंटिन्यू करते हैं।
तो गाइस अभी आप जो ये ऑडियो सुन रहे हैं ना, ये डायरेक्टली रिकॉर्ड हो रही है इसी microphone से। इसमें मैंने कोई फ़िल्टर का यूज़ नहीं किया है, ना ही इससे मैंने इसमें मैंने कोई नॉइज़ रिडक्शन का यूज़ किया। ये आप देख सकते हैं डायरेक्टली मैं ऑडेसिटी पर रिकॉर्ड कर रहा हूँ। एंड uh, मैं एक काम करता हूँ कि पाँच सेकंड के लिए साइलेंट हो जाता हूँ, क्योंकि जिससे आपको पता चल जाए कि मेरे बैकग्राउंड में जो फ़ैन, एक फ़ैन चल रहा है, तो मेरे बैकग्राउंड में जो फ़ैन जो बहुत तेज़ी से चल रहा है ना, वो कितना ये background noise को रिकॉर्ड करता है। तो इससे आपको आइडिया हो ही गया होगा कि बैकग्राउंड में अगर आपकी फ़ैन भी चल रही है या फिर आप माइक के बहुत ही ज़्यादा क्लोज़ है ना, तो आपको पता चल जाएगा कि आखिर ये माइक कितनी ज़्यादा रिकॉर्ड करता है, कितनी ज़्यादा background noise रिकॉर्ड करता है। तो और आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, इस पर गेन फ़िल्टर है, ठीक है। गेन फ़िल्टर अगर आप इसे कम करेंगे, मैं इसे कम करके दिखाता हूँ, मैं अगर इसे कम करूँगा
तो देखो ये मेरी आवाज़ यहाँ पे बिल्कुल नहीं आ रही होगी। अब अब मैं धीरे धीरे गेन को बढ़ाता
बढ़ाता हूँ, ये है मैंने 25 पे रखा है तो ये नॉर्मल आवाज़ आ रही होगी। मैं इस गेन फ़िल्टर को फिफ्टी पे रखूँ तो ये इतनी आवाज़ आ रही है, और मैं इस गेन फ़िल्टर को मैं मैक्सिमम कर देता हूँ तो इतनी आवाज़ आ रही है। तो इस सबसे अच्छा है कि आप गेन फ़िल्टर को 25 और 50 के बीच में रखें, आपके हिसाब से जैसा आपका रूम है, जैसा आपका माहौल है, क्योंकि आप अगर गेन को बढ़ाएंगे तो बैकग्राउंड की नॉइज़ ज़्यादा कैप्चर करेगा और आपकी आवाज़ में डिस्टॉर्शन होगा, मतलब आपकी आवाज़ जो है ना थोड़ी थोड़ी फटने लगेगी, ठीक है। तो इसी वजह से गेन को 25 और 50 के अराउंड रखिएगा तो वो बहुत ही बेस्ट आपको रिकॉर्डिंग की आउटपुट मिलेगी, बहुत ही बेस्ट क्वालिटी मिलेगी। तो ये थी microphone की टेस्टिंग। गाइस तो बताना कि आपको ये माइक कैसा लगा, कि आपको ये माइक लेना है, अगर आपके पास अगर इतने बजट हो तो क्या आप इस माइक के साथ जाएंगे या फिर आप कोई और microphone देखेंगे। क्योंकि मेरे हिसाब से तो अगर आप स्ट्रीमिंग कर रहे हैं या फिर आप बिगिनर यूट्यूबर हैं और आपके पास उतना ज़्यादा बजट है नहीं स्टार्टिंग करने के लिए, तो ये mic one of the best mic available है आपको फ्लिपकार्ट पे, अमेज़ॉन पे। और यूएसबी वाले की थोड़ी सी, ऐसा मैंने बताया कि क्वालिटी थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी होती है। तो ये रहा सारी चीज़ें रिकॉर्डिंग के साथ। अगर वीडियो पसंद आए ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल पर ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं रेगुलरली लाइव स्ट्रीम करता हूँ और gaming की वीडियोस अपलोड करता हूँ। मैं अब इसी माइक से करने वाला हूँ, तो आपको अगर और इसकी टेस्टिंग देखनी है आगे तो आप मेरे चैनल को वापस से विजिट कर सकते हैं, और अगर चैनल पर ना तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।